हेलो स्टूडेंट्स, मैं अमित सिंह और आपका स्वागत है हमारे चैनल Legis & Polis में। आज हम पढ़ेंगे t h green के freedom और obligation के थॉट्स के बारे में, जो कि हमारा graduation के लेवल पे, मतलब सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर या कैलकाटा यूनिवर्सिटी के फिफ्थ सेमेस्टर का टॉपिक है। t h green ने freedom के बारे में और obligation के बारे में क्या कहा, ये जानना बहुत ज़रूरी है। इससे पहले ये जानना ज़रूरी है, हर थिंकर का पहले लाइफ स्टाइल जानना बहुत ज़रूरी है कि उनका इनिशियल लाइफ करियर क्या था। t h green के जो पिता थे वो इंग्लैंड के चर्च के एक वेल नोन पर्सनालिटी थे। तो t h green का जो जन्म हुआ था एक वेल नोन फैमिली में जन्म हुआ था। तो t h green की पढ़ाई लिखाई भी बेलियल कॉलेज में हुई। स्टार्टिंग डेज में उनकी एजुकेशन में उतनी रुचि नहीं थी, लेकिन धीरे-धीरे जैसे ही वो पढ़ाई से जुड़ते गए, उन्होंने 1855 में, आ, 1855 में वो बेलियल कॉलेज गए ऑक्सफोर्ड में। उन्होंने अपनी बाकी की ज़िंदगी वहीं बिताई। Balliol College, Green could not establish himself a preeminent scholar, however he could not confine himself within the study of the subjects. उन्होंने सिर्फ मतलब अपने आप को एक बहुत ब्रिलियंट स्टूडेंट साबित नहीं कर पाए, लेकिन फिर भी अपने आप को स्टडीज से जोड़ के रखे। बाद में उन्होंने बेलियल कॉलेज में ही एज अ प्रोफेसर स्टार्टिंग किया। तो जिस दौरान उन्होंने बेलियल कॉलेज में पढ़ाना शुरू किया, उसी दौरान उनको बहुत सारी चीज़ें जो इंग्लैंड में थी, जैसे मोरल इनजस्टिस, अन्याय जो था, गरीबी जो था, लोगों के बारे में, लोगों के पास जो सुविधाएं नहीं मौजूद थी जिसके कारण वो चोरी कर रहे थे या बेईमान थे, इन सारे टॉपिक्स को वो ऑब्जर्व कर रहे थे, जिन्होंने उन, जिसको उन्होंने अपनी किताबों में भी लिखा है और किताबों के जरिए भी बताया है। इनमें से दो टॉपिक्स हैं जो है political freedom and political obligation, मतलब freedom क्या है और obligation क्या है, इसके बारे में थोड़ी देर बाद बात करते हैं। फिर उन्होंने लिबरल पार्टी ज्वाइन की। कहाँ की? इंग्लैंड की। इंग्लैंड की लिबरल पार्टी ज्वाइन की। जैसे हम जानते हैं कि इंग्लैंड में दो पार्टी थी, एक कंजर्वेटिव पार्टी और एक लिबरल पार्टी। कंजर्वेटिव पार्टी ने बहुत साल तक शासन किया, लिबरल पार्टी ने उसको विरोध किया। लिबरल पार्टी में थोड़े नए-नए चेंजिंग आए, नए-नए सोच आए, नए-नए विचार के लोग जुड़ने लगे, जिसके कारण विरोध बढ़ने लगा। जैसे बाद में अंत के समय में जब इंग्लैंड भारत जा भारत को छोड़कर जाने लगा, उस दौरान भारत की आज़ादी का एक और कारण था। हमारे देश के बापू सुभाष चंद्र बोस, नेहरू जी, है ना, ऐसे जो महान नेता थे, इनके आंदोलन के कारण, भगत सिंह के आंदोलन के कारण तो अंग्रेज वापस गए ही। इसमें एक और कारण ये था कि इंग्लैंड में जो लेबर पार्टी थी, लेबर पार्टी का जो वर्चस्व था, लेबर पार्टी जो कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी वाली पार्टी थी, वो धीरे धीरे गद्दी पे आने लगी थी। तो उसने कहा था कि हम वर्ल्ड को अब शोषण नहीं करना चाहते हैं, छोड़ देना चाहते हैं, तो ये भी एक कारण है। तो वैसे ही कंजर्वेटिव पार्टी के ठीक अपोजिट जो पार्टी थी लिबरल पार्टी, जिसको इन्होंने ज्वाइन किया और इन्होंने अपने थॉट से, अपने सोच विचार से उसको और एक दिशा देने की कोशिश की। तो इन्होंने जो बेसिक, जो इम्पोर्टेंट बातों के ऊपर बात किया वो है political freedom and political obligation. इनकी जो फेमस कोट है वो है will not force is the basis of the state. Will मतलब इच्छा, फोर्स मतलब बल। मतलब राज्य की जो उत्पत्ति हुई है वो विल के वजह से हुई है, मतलब इच्छा की वजह से हुई है, जबरदस्ती या बल के भरोसे नहीं हुआ है। मतलब अगर विल है तो ही राज्य बनता है, ठीक है। राज्य की उत्पत्ति के बारे में बहुत सारे सिद्धांत हैं, जैसे कुछ लोग कहते हैं कि राज्य को भगवान ने बनाया, कुछ लोग कहते हैं कि फोर्स से बना, कुछ लोग कहते हैं कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी बना, कुछ लोगों ने कहा कि इवोल्यूशनरी थ्योरी के कारण बना। उसी में इन्होंने भी ये कहा है कि will is the basis of the force, not will is the basis of the state, not the force. मतलब बल के कारण राज्य नहीं बना है, ठीक है। मतलब इनका ये मानना है कि लोगों ने अपना जनरल विल दिया है, लोगों अपना चाहते हैं, अपनी इच्छा जाहिर करते हैं, इसीलिए राज्य बना है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं एक एग्जाम्पल से। जब दो लोगों की शादी होती है, जैसे मेरी हो गई अभी कुछ दिनों पहले, वहां पे सबसे इंपॉर्टेंट होता है विल, इच्छा। शादी इंपॉर्टेंट नहीं है, शादी चलाना इंपॉर्टेंट है, और शादी चलाने के लिए जो चाहिए वो है इच्छा, विल। अगर दोनों की इच्छा होती है तो ही शादी लंबे तक चलता है, अगर दोनों की इच्छा नहीं है तो शादी नहीं चलती है। तो बिना इच्छा के आप जब एक संबंध लेके कुछ दूर तक नहीं जा पाते हैं, कुछ सालों तक नहीं चला पाते, जैसे हमारे मम्मी पापा को देख लें, हमारे मम्मी पापा के जनरेशन में शादियां कितने साल तक चलती थी, क्योंकि दोनों तालमेल बैठ ही जाता था, वो विल बहुत इंपॉर्टेंट था।
देखिए, जहां पे एक पार्टी फोर्स करने लगता है वहीं पे सारी बातें बिगड़ने लगती हैं। राज्य भी ऐसा ही है। जब राज्य प्री मैच्योर स्टेज में था, नेचुरल स्टेज में था, तो जनता ने कहा कि भैया हम जो इधर उधर बिखरे हुए हैं, इधर उधर न बिखरने के अलावा हम एक साथ रहेंगे तो ज़्यादा सुविधा रहेगी, एक साथ मिल के रहेंगे, हम एक साथ मिल के रहेंगे तो जानवरों से बचे रहेंगे, सुरक्षित रहेंगे, एक दूसरे की मदद करेंगे, हम अपनी मर्जी से एक सरदार, एक नेता, एक प्रधानमंत्री, एक राजा चुन सकते हैं। तो विल के कारण सभी लोग नज़दीक हैं। ठीक, तो ये था t h green के इंट्रोडक्शन के बारे में। मतलब ये एक लिबरल किस्म के व्यक्ति थे, मतलब जो मानते थे कि एक इंसान की इंडिविजुअल freedom भी है, उसमें कोई नहीं घुस सकता और वो बिना किसी बाधा के है। अब बात करते हैं, अब बात करते हैं t h green के famous theory, theory of freedom के बारे में। t h green कहते हैं, वो पहली बात freedom को पॉजिटिव नज़र से देखते हैं, वो आज़ादी को एक पॉजिटिव चश्मे से देखते हैं, निगेटिव चश्मे से नहीं। निगेटिव चश्मे में मतलब ये होता है कि इस इंसान में ये बुराई नहीं है, ऐसे अगर देखा जाए तो ये एक निगेटिव बातों को लेके चलना है, लेकिन पॉजिटिव उसमें ये बात है, ये पॉजिटिव है। वो कहते हैं कि freedom में कोई बाधा नहीं होनी चाहिए, वो बाधाओं के बारे में बात ही नहीं कर रहे हैं। वो कह रहे हैं, he says freedom does not consist in the absence of restraint और कंपल्सन। freedom में किसी प्रकार की बाधा या कंपल्सन की जिक्र ही नहीं होनी चाहिए। freedom अपने आप में एक एब्सोल्यूट बात है। मतलब वो ऐसा नहीं कह रहे हैं कि मतलब कंपल्सन हटाओ उसके बाद जो बच जाता है वो आज़ादी। वो ये कह रहे हैं कि आज़ादी के बारे में ही बात करो, कंपल्सन और रेस्टोरेंट के बारे में मत बात करो। जैसे आ, जैसे आपके मम्मी पापा जो आपको देते हैं वो आज़ादी देते हैं कि जैसे लड़कों के पास जो है कि आराम से आज़ादी मिलती है कि वो जब चाहें तब घर पे आते हैं, आराम से घूमते हैं, खाते हैं। लेकिन लड़कियों को जो मिलता है वो रेस्टोरेंट के साथ freedom मिलता है। तो वो जो freedom मिलता है उसे नेगेटिव freedom कहेंगे t h green के व्यू में, और लड़कों को जो आज़ादी मिलती है वो पॉजिटिव freedom है, क्योंकि यहाँ बाधाएं बताई नहीं जा रही हैं, ये अपने आप में आज़ाद है बाबू, मन करे तो दस बजे आता है, मन करता है तो ग्यारह बजे आता है, कोई पूछता उछता नहीं है। लेकिन लड़की घर से निकलती है उससे पहले ही बता दिया जाता है कि तुमको आ जाना है नौ बजे, उससे लेट नहीं होना चाहिए। तो t h green के व्यू में लड़के की जो आज़ादी हुई वो हुआ पॉजिटिव freedom, और लड़की की जो आज़ादी हुई वो हुआ नेगेटिव freedom. अच्छा, ऐसा भी नहीं है कि वो एक अनलिमिटेड freedom के बारे में बात कर रहे हैं।
ऐसा भी नहीं है कि वो एक unlimited freedom, it is not the unlimited freedom of one. ऐसा नहीं है कि अनलिमिटेड freedom मतलब आप अपनी आज़ादी के कारण दूसरे की आज़ादी खा जाएं, ऐसी freedom की बात वो नहीं कर रहे हैं, ऐसी आज़ादी के बारे में नहीं बात कर रहे हैं, ना ही वो कम आज़ादी के बारे में बात कर रहे हैं। Green does not accept the situation where freedom of one depends upon the activities और enjoyment of freedom of others. वो कह रहे हैं कि आपकी आज़ादी किसी और की आज़ादी के ऊपर निर्भर ना हो, या आपकी आज़ादी की वजह से किसी और की आज़ादी को कॉम्प्रोमाइज़ ना करना पड़े। मतलब आप उतनी आज़ादी आराम से एंजॉय कर सकते हैं जितनी आज़ादी आप सामने वाले को दे रहे हैं। मतलब आपके पास भी आज़ादी होनी चाहिए और सामने वाले के पास भी आज़ादी होनी चाहिए, इसमें कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। और freedom is very important for the moral development. अगर एक इंसान का मोरल डेवलपमेंट करना है तो उसके लिए आज़ादी बहुत ज़रूरी है। In this theory everybody will have the opportunity to enjoy freedom. इस थ्योरी में सबको मौका मिलता है कि वो अपना अपॉर्चुनिटी मिलता है कि वो अपना freedom एंजॉय करे। Green was in favour of the state intervention in the realisation of the freedom. Green ये मानते हैं कि freedom जैसे ऐसा नहीं होना चाहिए जो एब्सोल्यूट होना चाहिए, लेकिन स्टेट इंटरवेंशन होना चाहिए। राज्य वहां पे बाधा जरूर दे। जैसे बेटा बेटी जो होते हैं, माँ बाप को अगर आप राज्य मान लें और बेटा बेटी को अगर जनता मान लें, तो माँ बाप देखो बच्चे से प्यार बहुत करता है, आज़ादी भी देता है कि ठीक है तुम जाओ घूमो, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि मतलब पूरा खुला सांड कर दिया है, ऐसा भी नहीं है। थोड़ी बहुत बाधाएं देता ही है कि तुमको इस वक्त आ जाना है। तो ऐसे ही माँ बाप की इंटरवेंशन मौजूद रहती है, वैसे ही राज्य जो है आपको फंडामेंटल राइट्स देता है। हमें छः फंडामेंटल राइट्स हमारे संविधान से मिले हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपको freedom ऑफ मूवमेंट दिया गया है तो कर्फ्यू लगा हो और उस वक्त आप जिद करेंगे कि हमको जाने दिया जाए, हमको चलने दिया जाए, तो उस वक्त नहीं चलने दिया जाएगा, क्योंकि राज्य के पास अधिकार है कि वो रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन आपके ऊपर लगा सकता है। तो स्टेट इंटरवेंशन होनी चाहिए। आगे, in favour of the state intervention in the realization of freedom, he created it clearly, he stated it clearly. Barker maintains the one thing the state must not do is to check its self-determination, either by repressive interference or by parental government. The one thing the state must do is liberate its energies, energies by removing the obstacle to their action. राज्य का काम ये नहीं है कि वो बाधाएं पैदा करे, राज्य का काम ये है कि वो बाधाओं को कम करे। इंटरवेंशन हो लेकिन अननेसेसरी इंटरवेंशन ना हो, ताकि लोग अपनी freedom को पूरे रूप से एंजॉय कर पाएं।
Green's theory of liberty secondly a positive thing. ये एक पॉजिटिव बात है क्योंकि वो निगेटिव के बारे में बात ही नहीं कर रहे हैं, वो रेस्टोरेंट के बारे में बात ही नहीं कर रहे हैं, वो ये बात कर रहे हैं कि पहले तुम आज़ादी दो। It is a positive power of doing और enjoying something, not doing और enjoying. Individual will enjoy freedom in cooperation with other fellow citizens. एक इंसान आज़ादी इंजॉय करेगा दूसरे सिटीजन के साथ मिलके। Whenever a man demands freedom and after getting it proceeds to enjoy it, he must consider that other people can claim the same thing. जब एक इंसान आज़ादी की मांग करता है और उसे आज़ादी मिल जाती है तो वो उसे एंजॉय करना आरंभ करता है, लेकिन उसे ये भी याद रखना होगा कि जो आज़ादी वो एंजॉय कर रहा है सेम अमाउंट की आज़ादी कोई और भी एंजॉय करेगा, तो उस, उसकी आज़ादी में किसी प्रकार का कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। So freedom is something which is to be enjoyed in common with others. इसका मतलब freedom एक ऐसी चीज़ है जिसे कॉमनली इंजॉय करना है, मतलब किसी की एक की उस पे मतलब अधिकार नहीं है। इस पे, इस कंसेप्ट के साथ बार्कर ने भी बहुत एक इंपॉर्टेंट बात की, बहुत एक अच्छी बात की। क्या कहा? ह्यूमन कॉन्शियसनेस पोस्टुलेट्स लिबर्टी। इंसानों की चिंता, अ, इंसानों के चेतना के कारण लिबर्टी निकला है। इंसान सोच पाता है इसलिए आज़ादी के बारे में बात करता है। लिबर्टी इन्वॉल्व्स राइट्स। लिबर्टी है, आज़ादी है, इसलिए वो राइट्स के बारे में बात करता है। एंड राइट डिमांड स्टेट, और अधिकार जो है वो राज्य के बारे में बात करता है। This famous and oft quoted observation of Barker clearly states that right, liberty and state are all related with and interdependent concepts. इसलिए ये माना जा सकता है अधिकार, आज़ादी और राज्य ये सब जुड़े हुए शब्द हैं और बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इंटरडिपेंडेंट हैं। Without state people can not have any scope to enjoy liberty and exercise rights. अगर राज्य नहीं होगा तो आप किसी भी प्रकार की आज़ादी इंजॉय नहीं कर सकते हैं और अधिकार भी नहीं इंजॉय कर सकते हैं। क्योंकि जब हम, आ, सामंती पीरियड में थे, है ना, जब, आ, मतलब राजा का शासन नहीं था, सामंतों का शासन था, उस दौरान ऐसा हो गया था कि सामंत ही जनता का शोषण कर रहे थे और जनता की लिबर्टी चली गई थी, अधिकार तो कुछ था ही नहीं। तो इस वक्त आपको कौन बचाएगा? सिर्फ राज्य, और जो राज्य बना है जनता की इच्छा के ऊपर। इसलिए अमेरिका, इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, आप सोचे पाकिस्तान जैसा देश बना किस आधार पे बना है? विल के आधार पे बना है, इच्छा के आधार पे बना है। मतलब जो लोग पाकिस्तान चाहते थे, मैं किसी धर्म का नाम नहीं ले रहा हूँ, जो लोग पाकिस्तान चाहते थे तो चाहते तो थे, कुछ लोग तो थे जो पाकिस्तान चाहते थे। जिन्ना ये चाहते थे कि एक अलग देश बने, क्योंकि जिन्ना अगर भारत से जुड़े रहते हैं तो शायद जिन्ना कभी प्रधानमंत्री या ऊपर पद पे बैठने का मौका नहीं मिलता। इसीलिए ये चाह थी कि एक अलग देश बने। तो आखिर राज्य जो बना वो चाह पे, बांग्लादेश अलग हुआ पाकिस्तान से चाह पे, तो राज्य का बेसिस जो है वो है चाह, और राज्य का काम होता है लिबर्टी और राइट्स को मेंटेन करना, मतलब प्रोटेक्ट करना। ग्रीन आगे ये बात कहते हैं, ग्रीन आगे ये बात कहते हैं कि आपको आज़ादी दी गई है, लेकिन आप आज़ादी को ऐसे एंजॉय करें ताकि आप किसी और के आज़ादी को हिंड्रेंस नहीं पहुंचा रहे हैं, किसी और की मुश्किलें नहीं पैदा कर रहे हैं। आपकी आज़ादी को एंजॉय करने के कारण किसी और को कोई तकलीफ़ नहीं आ रही है। अगर आप ऐसे आज़ादी एंजॉय कर रहे हैं तब तो आपको मौका मिल रहा है, तब आप आज़ादी आराम से एंजॉय कर सकते हैं। मतलब ये freedom एक मोरल डेवलपमेंट के लिए बात कर रहे हैं। मतलब आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या नहीं करना है अपनी आज़ादी में। माँ बाप आज़ादी देते हैं तो हम आराम से पढ़ाई करते हैं, लेकिन बहुत सारे बच्चे सिगरेट पीते हैं, स्कूल से बंक मार देते हैं। तो आपको क्या नहीं करना है ये भी आपको पता होनी चाहिए। ग्रीन कहते हैं, according to Green the concept of common good is the supreme guide for all person. ये जो कंसेप्ट है कॉमन गुड का, मतलब सबकी भलाई हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। It may also be called the supreme authority, मतलब यही सबसे अथॉरिटी है, मतलब सबकी भलाई हो, सबको आज़ादी समान प्रोपोर्शन में मिले, सबको जो धन हो वो समान प्रोपोर्शन में मिले ताकि वो freedom को एंजॉय कर पाए। Every individual must conform to the idea of common good. Freedom lies in the obedience to it. आपकी आज़ादी तब तक बनी है जब तक आप आज़ादी को मान्य रखते हैं, आप आज़ादी में बिलीव करते हैं, आप ये मानते हैं कि अगर मैं आज़ाद हूँ तो मेरी पत्नी भी आज़ाद है, मेरे बच्चे भी आज़ाद हैं, लेकिन वो रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस तो मतलब जो गवर्नमेंटल इंटरफेरेंस बनी रहेगी। जैसे रूसो ने कहा था कि मतलब राज्य बाध्य कर सकता है कि जनरल विल को मानना पड़ेगा, लेकिन ग्रीन कहते हैं कि यहाँ कोई बाध्यता नहीं है, लोग अपने मन से करेंगे कि ये इतने दूर की freedom मुझे एंजॉय करनी है, इसके बाहर की नहीं करनी है। मतलब ये मोरल डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, इनकी freedom जो है वो मोरल डेवलपमेंट से जुड़ी हुई है, मोरालिटी से जुड़ी हुई है, मतलब जनता खुद कॉन्शियस होगी कि उसे क्या नहीं करना है। Freedom must therefore imply not merely a legal but actual possibility. मतलब आज़ादी सिर्फ लीगल पेपर्स में नहीं, एक एक्चुअल पॉसिबिलिटी होनी चाहिए, जनता को आज़ादी इंजॉय मिलनी चाहिए।
In view of existing circumstances of developing human capacities, धीरे धीरे जनता की जो ह्यूमन कैपेसिटीज़ हैं वो बढ़ रही हैं। A genuinely increased power on the part of the individual to share in the goods which a society has produced and enlarged ability to contribute to common good. और ह्यूमंस का जो काम है वो आज़ादी को एंजॉय करना, लेकिन वो कॉमन गुड के लिए, और इस तरह से वो freedom के बारे में बात करते हैं। मतलब यहाँ जो freedom है ये पॉजिटिव है, जो कि कॉमन गुड के लिए है, मोरल डेवलपमेंट के लिए है। तो हमने बात किया theory of freedom के बारे में। अब बात करते हैं पॉलिटिकल obligation के बारे में। अब बात करते हैं पॉलिटिकल obligation के बारे में। Obligation क्या होता है? Obligation मतलब आप ऑब्लाइज्ड हैं, आपको वो काम करना ही पड़ेगा। Obligation मतलब there are certain duties you must have to perform. कुछ ड्यूटीज़ हैं जो आपको करने पड़ेंगे। जैसे आपके मम्मी पापा आपको आज़ादी देते हैं तो साथ में आपको ड्यूटी भी है कि भैया मम्मी पापा का ध्यान रखना है, मम्मी पापा जो काम देते हैं वो करना है। ये obligation है आपके पार्ट पे। अगर आप ये परफॉर्म नहीं करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी जो freedom है उसमें भी कटौती होती है और जो आपको अधिकार मिल रहे हैं आपके माँ बाप से वो भी कटेगी। तो अगर एक राज्य चलाना है तो और जनता को freedom मिल रहा है जो कि राज्य प्रोटेक्ट करता है, तो आपको अधिकार मतलब जो ड्यूटीज़ दिए गए हैं वो भी पालन करने पड़ेंगे। उन ड्यूटीज़ को ही obligation कहा जाता है। जैसे विल के आधार पर राज्य बना है, तो जब विल के आधार पर राज्य बना है तो आपने ही इतना चाहा है कि राज्य बने, तो राज्य जो जो नियम बनाएगा उसको आपको मानना पड़ेगा और मानने की वजह से ही राज्य चल रहा है। एक छोटा सा एग्जाम्पल आप समझें, जैसे आपके इलाके में जो पुलिस स्टेशन है उस पुलिस स्टेशन में ज़्यादा से ज़्यादा कितने पुलिस वाले होंगे अभी? तीस, चालीस, पचास मान लेते हैं। और उस पुलिस स्टेशन का जहाँ तक क्षेत्र अधिकार होगा, मतलब टेरिटरी होगा, वहाँ पे आप ये देखेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा दस हज़ार लोग कम से कम रहते ही होंगे। तो आप सोचो वो दस हज़ार लोग और ये इधर चालीस पचास पुलिस वाले, एक दो पुलिस वाले गाड़ी पे बैठ के जाते हैं बाइक पे और एक इलाके में जाते हैं और सन्नाटा छा जाता है, लोग डरने लगते हैं। क्यों? जबकि जनता को पता है कि जनता नंबर्स में ज़्यादा है, पुलिस नंबर्स में कम है। पुलिस संख्या में कम है, जनता ज़्यादा है। अगर जनता एक एक थप्पड़ भी मारेगी तो पुलिस नहीं झेल पाएगी, मतलब उसको और बल की ज़रूरत पड़ेगी। तो आखिर ये सिस्टम चल कैसे रहा है? ये कम लोग मतलब प्रशासन चला रहे हैं और ज़्यादा लोग उसे मान रहे हैं। चल इसलिए रहा है क्योंकि हम मान रहे हैं। हम लॉ एंड ऑर्डर में बिलीव करते हैं, मानते हैं कि अगर हम आज़ादी का मिसयूज़ करेंगे तो ये दूसरे भी आज़ादी का मिसयूज़ करेंगे और राज्य नहीं चल पाएगा। इसीलिए पुलिस वाले जो कहते हैं हम लोग मानते हैं।
और ये दस हज़ार लोग मानते हैं, डरते हैं अलग बात, लेकिन ये मानने के ऊपर ही टिका हुआ है। अगर जनता मानना कल से बंद कर देगी तो पुलिस, एडमिनिस्ट्रेशन, प्रशासन या बड़े-बड़े अधिकारी कोई कुछ नहीं कर पाएगा। जहां भी आप देखेंगे कि झगड़े हो जाते हैं, जनता मतलब तोड़ फोड़ पे उतर जाती है, वहाँ पे क्या कर लेता है प्रशासन, क्योंकि वहाँ पे जनता अमान्य कर देती है सारी चीज़ें। श्रीलंका में राष्ट्रपति के भवन में घुस के वहाँ पे राष्ट्रपति के बेड पे बैठ के फोटो खींच रहा है, राष्ट्रपति के स्विमिंग पूल में जनता नहा रही है। क्यों? क्योंकि जनता ने अमान्य कर दिया है उस पद को, अब नहीं मानती है जनता। इसका मतलब जब तक जनता उस राष्ट्रपति भवन के घर में नहीं घुसी थी तब तक वो मान रही थी कि ये हाईएस्ट पद है हमारे देश का। जैसे ही अंदर घुस गई, अमान्य कर दिया। कितने दिन तक अनरेस्ट सिचुएशन में था श्रीलंका। सेम इसी को कहते हैं पॉलिटिकल obligation. आप जनता हैं, आपको अधिकार मिली है तो आप राज्य को चलाने में मदद करेंगे और वो सिर्फ आपके ओबीडियंस से चल जाएगा। आप सिर्फ ऑब्लाइज्ड रहेंगे तो सरकार अपना काम कर लेगी। जैसे आप सोचो जब दुर्गा पूजा देखने निकलते हैं तो एक अकेला वॉलंटियर जिसके हाथ में एक हल्का छोटा डंडा है और उसी से हजारों की भीड़ मान जाती है। ये डर नहीं है, ये ओबीडियंस है, obligation है। ये मानना है कि भैया अगर हम नहीं मानेंगे, सब भेड़ चाल की तरह चलेंगे तो कोई अंत तक जाके पंडाल नहीं देख पाएगा। इसीलिए सब ओबीडियंस ऑब्लिगेशंस को मान के चलते हैं। The problem relating to political obligation is one of the most fundamental, prominent and disputed issues of the political thought. Political thought का ये बहुत important topic है। It seeks to answer the question that how far and why an individual is obliged to obey the laws and commands of the state. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कितने दूर तक जनता राज्य के नियमों कानूनों को मानेगी और क्यों मानेगी। हाउ फार एंड वाई, क्यों मानेगी और कब तक मानेगी जनता राज्य के कहनों को, आदेशों को। तो इसलिए मानेगी क्योंकि आपको राज्य में रहना है, राज्य आपको नागरिकता देता है, राज्य आपको फंडामेंटल राइट्स देता है, राज्य आपको वोटिंग राइट्स देता है, राज्य आपको राशन कार्ड देता है, राज्य आपको आधार कार्ड देता है, राज्य आपको वोटर कार्ड देता है। तो राज्य आपको इतनी सारी बेनिफिट दे रहे हैं। तो जो इंसान आपको इतनी सारी बेनिफिट दे रहे हैं, सुविधाएं दे रही हैं, उसके तो नियम भी होंगे, वो भी मानने पड़ेंगे। There is no unanimity on this issue among the political philosophers. Different political philosophers have different position in this issue. Green's view on political obligation is a mix of idealistic tradition, that of liberal tradition of England. Green जो व्यू देते हैं वो मिक्स्ड व्यू है, मतलब थोड़ा आइडियलिज्म भी भरा हुआ है और थोड़ा लिबरलिज्म भी भरा हुआ है।
ग्रीन कहते हैं कि will is not the force of the basis of the state, मतलब will not force is the basis of the state, मतलब राज्य जो बना है वो इच्छा के आधार पे बना है, बल के आधार पे नहीं बना है। The origin of the state and sovereignty is not force, राज्य जो बना है वो किसी फोर्स के कारण नहीं बना है। The real sustaining power of the state is general will. राज्य जो चल रहा है वो किस आधार पे चल रहा है? जनरल विल के आधार पे। सभी जनता चाहती है कि राज्य चले तभी राज्य चल रहा है, अगर जनता नहीं चाहे राज्य चले तो राज्य नहीं चल सकती। Which truly represents the whole community. Real will is the contributing part of the general will. ये इच्छा, ये मानना कि राज्य चले, समाज चले, समाज में कोई दिक्कत नहीं आए, हम कोई दिक्कत ना क्रिएट करें, इसे रियल विल कहते हैं। Real will is the part of the individual's will which always which always wills and thinks in terms of the best interest of the state and society. General will is the combination of all real wills of the individuals, but is far more powerful than the summation of the real will. The, its common me, its foster of sense of belongingness to the state, which in turn generates patriotic feeling of the loyalty towards the state. आपके मन में अगर आप ऑब्लाइज्ड हैं तो आपको एक कॉमन मी दिखाई देगा कि ये मेरा देश है, ये मेरा राज्य है, ये मेरा गांव है, और आप उससे जुड़ेंगे तो एक लॉयलिटी पैदा होगी। एक लॉयलिटी पैदा होगी तो एक पैट्रियोटिज्म पैदा होगा, देशभक्ति पैदा होगी। अगर आप ऑब्लाइज्ड हैं तो। अगर आप में कोई obligation ही नहीं है अपने राज्य के प्रति, अपने देश के प्रति, तो आप में पैट्रियोटिज्म पैदा ही नहीं हो सकती। इसी के कारण आप देख सकते हैं कि कितने सारे लोग एक ही देश में रहते हैं, लेकिन उनका जो दिल है, दिमाग है, वो किसी और देश के लिए धड़कते हैं। इसका कारण क्या हो सकता है? इसका कारण यह है क्योंकि उनकी लॉयलिटी जो है वो इस स्टेट से नहीं जुड़ी हुई है, वो यहाँ के कॉमन गुड को नहीं सोच रहे हैं। ठीक, अगर आप इसे अपना समझेंगे तो आप obligation दिखाएंगे। The feeling, this feeling of loyalty and love towards the state promotes the willful obedience, which Greens call the habitual obedience. अगर आप एक लॉयलिटी दिखाते हैं अपने राज्य के प्रति, अपने समाज के प्रति, जिसे एक हैबिचुअल ओबीडियंस कहते हैं, अगर आप में है तो आपके बच्चों में भी होगी, नहीं तो नहीं होगी। The loyal obedience, it is the most important basis of the state, और इसी के कारण राज्य चल रहा है। आप ऑब्लाइज्ड हैं, आप obligation मानते हैं अपने ऊपर, आप मानते हैं कि ये पुलिस डिपार्टमेंट है, ये जो कह रही है वो मानना है ताकि लॉ एंड ऑर्डर बरकरार रहे, इसीलिए वो पुलिस स्टेशन मौजूद है। नहीं तो आप देखें कि कितने सारे जगह पे एक इंसिडेंट याद होगा, चौरा चौरी कांड, जहाँ पे पुलिस स्टेशन ही जला दिया गया था, क्योंकि अंग्रेजी शासन थी और जनता नहीं मानती थी उनको। तो मानने और न मानने में राज्य चलता है और बिखरता है। यह है Political Obligation.
उम्मीद है t h green का ये जो कंसेप्ट है theory of freedom and political obligation आपको समझ आया हो, और अगर अच्छा लगे तो अपने बाकी के दोस्तों के साथ भी शेयर करें। धन्यवाद।